हेलो दोस्तों, स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में आधार एग्ज़ाम के बारे में कुछ क्वेश्चन के बारे में हम जानेंगे जो कि बहुत ही कमेंट आ रहे हैं पिछला वीडियो देख करके। पिछला वीडियो में क्वेश्चन सीरीज है, अगर आप आधार एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आप उस क्वेश्चन सीरीज को ज़रूर देखें। आधार एग्ज़ाम देने वाले हर कैंडिडेट के मन में ही प्रश्न होता है कि कितने प्रश्न आएंगे, कितने नंबर होंगे और एग्ज़ाम देने में कितना समय लगता है। तो आज इसके बारे में आप इस वीडियो में देखेंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। आधार एग्जाम में पूछे जाने वाले प्रश्नों की संख्या कितनी होती है? आधार एग्जाम में पूछे जाने वाले प्रश्नों की संख्या कितनी होती है? तो इसका जवाब है कि प्रश्नों की संख्या 110 होती है। आधार एग्जाम देने का समय कितना होता है, मतलब उसमें कितना समय लगता है? तो उसमें लगता है एक घंटा पचास मिनट, यानी कि 110 मिनट। आधार एग्जाम पास करने का नंबर कितना होना चाहिए? पासिंग मार्क्स और OPRETOR SUPERVISOR के लिए कितने मार्क्स होने चाहिए? पासिंग मार्क्स है 61 यानी कि इकसठ। Qualified marks 61, supervisor marks 77 plus और OPRETOR मार्क्स है 61 से 76 के बीच में। अगर आपका नंबर आता है 61 तो आप उसमें क्वालिफाई माने जाएंगे और वो होगा OPRETOR मार्क्स। और आप अगर 76 से अधिक लाते हैं तो वो मार्क्स होगा SUPERVISOR के लिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you for watching.